Hello dear friends, welcome to exam Guru ji. आज का जो हमारा वीडियो है इसमें हम नेक्स्ट मॉक टेस्ट आपके लिए लेके आए हैं। तो ये जो मॉक टेस्ट है ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पर आधारित है। आपको पता है कि हम जितने भी मॉक टेस्ट लेके आते हैं वो प्रीवियस ईयर के ही लेके आते हैं। तो ये जो क्वेश्चन पेपर है वो NWDA JE का जो एग्ज़ाम हुआ था 2019 में, वहाँ से हमने सारे क्वेश्चन जो है उठाए हैं। तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसा नहीं कि ये एन डब्ल्यू के लिए इंपॉर्टेंट है, एस एस सी जे ई के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि the purpose of alidade in plane table surveying. आपको पता है कि एलिडेट जो होता है प्लेन टेबल सर्वेइंग में यूज होता है। हम किसके लिए यूज करते हैं आपको ये सिंपली ये पता होना चाहिए। सबसे पहले हम इसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी आपको दे देता हूँ कि एलिडेट जो होता है इसकी लेंथ के बारे में भी एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। तो लेंथ की अगर हम यहाँ पे बात करें तो 50 से लेकर 60 सेंटीमीटर इसकी लेंथ होती है। 50 से 60 सेंटीमीटर इसकी लेंथ होती है। अगर हम इसकी बात करें कि किसकी बनी हुई होती है तो ये लकड़ी की बनी हुई होती है, वुडन की बनी हुई होती है, या फिर ब्रास का रूलर जो होता है उसकी बनी हुई होती है। ब्रास की या फिर वुडन की बनी हुई होती है। सिंपली आप इसको याद रखिए, पचास से साठ सेंटीमीटर इसकी लेंथ होती है। अगर हम इसकी यहाँ पर बात करें कि कितने टाइप्स की होती है तो ये दो तरह की होती है। एक होती है प्लेन एलिडेट, प्लेन एलिडेट जो जिसको हम ऑर्डिनरी वर्क के लिए यूज करते हैं, जो सामान्य छोटे छोटे मोटे काम होते हैं उसके लिए करते हैं। एक होती है हमारे पास टेलीस्कोपिक एलिडेट। टेलीस्कोपिक एलिडेट जो होती है इनक्लाइंड, आपको अगर इनक्लाइंड साइटिंग करनी है तो उसके लिए आप टेलीस्कोपिक एलिडेट यूज करते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं कि एलिडेट जो होती है वो हम क्यों यूज करते हैं, क्या उसका पर्पज होता है। तो किसी पॉइंट्स को देख, पॉइंट जो होता है किसी बिंदु को देखने के लिए हम एलिडेट का यूज करते हैं प्लेन टेबल में। मान के चलो कि आपकी एलिडेट यहाँ पर है, आपका कोई दो तीन बिंदु यहाँ पे दिए गए हैं, पॉइंट दिए गए हैं, इस पॉइंट को देखने के लिए आप एलिडेट का यूज करते हैं। ऑप्शन फोर हमारा आंसर हो जाएगा। साइटिंग टू टारगेट पॉइंट, देखिए साइट देखना, टारगेट पॉइंट, मैंने आपको अच्छे तरीके से यहाँ पे बता दिया है। ऑप्शन फोर हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर। अब नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है कि क्वेश्चन बोल रहा है कि विद रिस्पेक्ट टू कंटूरिंग सही स्टेटमेंट हमें चूज करनी है। तो देखिए हमारे पास यहाँ पर सही ऑप्शन ए हो जाएगा। कंटूर इंटरवल जो होता है वो डिपेंड करता है नेचर ऑफ ग्राउंड पर। नेचर ऑफ ग्राउंड हमारा कैसा है, हमारे पास कितना टाइम है, कितना फंड हमारे पास पैसा बचा हुआ है, इस पर डिपेंड करता है। हमारे जो मैप है उसका पर्पज क्या है इस पर भी डिपेंड करता है। हमारा जो स्केल है मैप का उस पर भी डिपेंड करता है, स्केल ऑफ मैप। इस इन चार पांच कंडीशन पर डिपेंड करता है हमारा कंटूर इंटरवल जो होता है। अब यहाँ पे बात आती है कि कंटूर इंटरवल जो होता है वो होता क्या है। तो ये एक वर्टिकल डिस्टेंस जो होती है दो कंटूर के बीच में उसको डिनोट करता है। तो हमारे पास ये ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा।
अब यहाँ पे नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए, unit of measurement for two centimetre thick DPC is. DPC की जब भी हम बात करेंगे तो इसका unit of measurement square metre होता है। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। यहाँ पे जाओ कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है ज़्यादा आपको कि क्या होता है। दो मीटर लिखा हो चाहे सॉरी दो मीटर हो चाहे ये दो सेंटीमीटर हो, दो जो भी दो दो हो तो हमारे पास यही आंसर होता है। उसके बाद देखिए the wavelength at which electromagnetic relations radiation are partially या फिर wholly transmitted through atmospheric are called. उसको हम कौन सी विंडो बोलते हैं, वेव बोलते हैं, डोर बोलते हैं, पैकर बोलते हैं, क्या हम उसको बोलते हैं? तो उसको हम एटमॉस्फेरिक विंडो बोलते हैं। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए, curve provided to accomplish gradual transition from tangent to circular curve is term as. तो सिंपल यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है कि एक ऐसा कर्व है जहाँ पर क्या हो रहा है कि ग्रेजुअल चेंज हो रहा है फ्रॉम टेंजेंट टू सर्कुलर में, तो उसको हम ट्रांजिशन कर्व बोलते हैं। ट्रांजिशन कर्व में ही आपको ऐसा देखने को मिलता है, इसमें रेडियस भी चेंज हो जाती है, जो ग्रेडियंट होता है वो भी चेंज हो जाता है। ऑप्शन सेकंड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस बिटवीन दो पॉइंट्स के बीच में, तो वो कंटूर में कौन सा होता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हॉरिजॉन्टल इक्विवेलेंट बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, हॉरिजॉन्टल इक्विवेलेंट। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसको अच्छी तरह से याद कर लीजिए। देखिए जब भी आपको इस तरह का क्वेश्चन देखने को मिले तो आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। The minimum number of satellite needed for GPS. अब जीपीएस क्या होता है? जीपीएस होता है G for global and P for positioning and S for system. तो ये होता है जीपीएस की फुल फॉर्म। एग्जाम में ये भी आपसे पूछी जा सकती है। तो बोल रहा है कि determine its position precisely is. तो यहाँ पर हमारे पास जीपीएस के केसेस में दो केसेस आते हैं, मिनिमम नंबर ऑफ सैटेलाइट जो होते हैं, एक तीन का आता है, एक चार का आता है। अब तीन किसके लिए होता है और चार किसके लिए होता है ये आपको पता होना चाहिए। अगर तीन पूछा जाए आपसे तो स्टेशनरी बॉडी के लिए होता है। स्टेशनरी बॉडी हमारे पास हो सकती है जैसे कि कोई एक कांस्टेंट बॉडी है, स्थिर बॉडी है, उसके लिए हो सकता है। यहाँ पे हमसे पूछा गया कि पोजीशन, ताकि उसकी पोजीशन को डिटरमाइन कर सके। पोजीशन का मीनिंग है कि हमारी बॉडी जो मूव कर रही है तभी हमें पोजीशन का पता लगाना है। तो हमें यहाँ पर क्या पूछा गया है, पोजीशन के लिए, तो हम यहाँ पे मूव के लिए आंसर लगा देंगे, ऑप्शन नंबर थर्ड चार आंसर हो जाएगा यहाँ पर, क्योंकि मिनिमम नंबर ऑफ सैटेलाइट जो होते हैं वो चार होते हैं। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। तो आपको ये तो मैंने बता दिया कि मूविंग के लिए कितना होता है एंड कांस्टेंट या फिर स्टेशनरी बॉडी के लिए कितना होता है। ये दोनों इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब अगला क्वेश्चन देखिए, turning of telescope theodolite telescope in vertical plane by 180 about the horizontal axis, उसको हम क्या बोलते हैं?
उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं ट्रांजिस्टिंग। ट्रांजिस्टिंग हम उसको बोलते हैं। अब देखिए cross staff is used for, cross staff जो होता है किसके लिए हम यूज करते हैं? क्रॉस स्टाफ जो होता है हम उसको क्यों यूज करते हैं, किसके लिए यूज करते हैं? अब देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो जो क्रॉस स्टाफ होता है वो राइट एंगल जो होता है उसको सेटअप कर सकता है। 90 डिग्री का जो एंगल होता है उसको ये सेटअप कर सकता है, राइट एंगल उसको हम बोलते हैं। 90 डिग्री के एंगल को क्रॉस स्टाफ मेजर कर सकता है। इसका एक एडवांस वर्जन निकला है French cross staff. French cross staff इसका एडवांस वर्जन है जो कि 90 डिग्री को मेजर कर सकता है, लेकिन वो 45 डिग्री के एंगल को भी मेजर कर सकता है। फ्रेंच क्रॉस स्टाफ जो होता है, इस पॉइंट को आप याद रखिए क्योंकि इस तरह के पॉइंट आपको कहीं और बुक में नहीं देखने को मिलते हैं, क्योंकि आपको क्रॉस स्टाफ के लिए अलग से दे दिया होता है एंड फ्रेंच के लिए अलग से दिया होता है। तो यहाँ पे मैं आपको एक ही पेज पर देखिए, पहले मैंने क्रॉस स्टाफ के बारे में बताया, फिर फ्रेंच क्रॉस स्टाफ के बारे में बताया कि ये दोनों को मेजर कर सकता है। अब हमारे पास जो क्रॉस स्टाफ होते हैं वो तीन तरह के होते हैं। अब क्रॉस स्टाफ जो होते हैं तीन तरह के होते हैं। एक ओपन क्रॉस स्टाफ होता है, ओपन क्रॉस स्टाफ होता है, दूसरा फ्रेंच क्रॉस स्टाफ होता है एंड तीसरा जो होता है adjustable cross staff, adjustable cross staff. ये तीन तरह के होते हैं। फ्रेंच क्रॉस स्टाफ के बारे में मैंने आपको बता दिया है, ये इसका ही पार्ट है, ये एक एडवांस इंस्ट्रूमेंट है जो कि 90 एंड 40 को मेजर कर सकता है। ओपन क्रॉस स्टाफ जो होता है 90 को, एडजस्टेबल क्रॉस स्टाफ जो होता है ये भी 90 को ही मेजर कर सकता है। मेन बात ये है कि क्रॉस स्टाफ एक है, उसके तीन पार्ट है, तीन पार्ट में हमारा फ्रेंच क्रॉस स्टाफ भी आ जाता है। तो ये पॉइंट आप याद रखिए, एग्जाम में इंपॉर्टेंट है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, मैक्सिमम परमिसिबल टॉलरेंस जो होती है 20 मीटर चेन के लिए वो कितनी होती है? हमारे पास चार तरह की चेन होती है, एक पाँच मीटर की होती है, एक दस मीटर की होती है, एक बीस मीटर की होती है, एक तीस मीटर की चेन होती है। यहाँ पर आपको चारों के बारे में पता होना चाहिए कि मिनिमम परमिसिबल टॉलरेंस कितनी होती है। पाँच मीटर की अगर हम बात करें प्लस माइनस तीन एम एम होती है, दस मीटर की बात करें इसके लिए भी प्लस माइनस तीन एम एम होती है, बीस मीटर की बात करें इसके लिए पाँच एम एम होती है प्लस माइनस, अगर तीस मीटर की बात करें तो इसके लिए प्लस माइनस आठ एम एम होती है। इन सभी सभी के बारे में मैंने आपको बता दिया है। हमसे बीस मीटर के लिए पूछा गया है तो बीस मीटर के लिए पाँच एम एम हमारा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा लीजिए। अब अगला देखिए तो angle between true meridian and magnetic meridian is called. Angle जो बन रहा है true meridian and magnetic meridian के बीच में, उसको हम डिक्लाइनेशन बोलते हैं। डिक्लाइनेशन हमारा आंसर होता है उस केसेस में। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए, what are the unit of measurement of distance according to standard weight and measure act 1956 के अकॉर्डिंग।
यूनिट ऑफ मेजरमेंट जो होता है वो क्या होता है? तो देखिए क्वेश्चन जो है कंफ्यूज करने के लिए आपको इतना लेंथी करके दिया गया है कि मेजर एक्ट फलाना धमकाना। सिंपल क्या पूछा गया है, unit of measurement of distance का। डिस्टेंस का हमें पता है कि मीटर में हम मेजर करते हैं, सेंटीमीटर में मेजर करते हैं, किलोमीटर में मेजर करते हैं, हमारे पास ऑप्शन दिया गया है। वैसे मीटर एंड सेंटीमीटर ही करेक्ट आंसर होता है डिस्टेंस के लिए, तो इस पॉइंट को आप याद रखिए। इन केस डिस्टेंस की जगह अगर आपसे मास दिया होता, डिस्टेंस की जगह मास दिया होता तो उस केस में हमारा केजी हो जाना था, यानी कि किलोग्राम। अगर डिस्टेंस की जगह टाइम दिया होता तो हम उसको टाइम को सेकंड में ही मेजर कर सकते हैं। अगर डिस्टेंस की जगह करंट दिया होता तो करंट का आपको पता है कि एम्पियर ही होता है, ये आप याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, the method of measuring approximate distance between two points by counting the number of pace between them is term as, उसको हम क्या बोलते हैं? ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। उसको हम क्या बोलते हैं? तो क्वेश्चन सिंपल है, इजी लेवल का क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि मान के चलो कि एक लाइन है, उस लाइन को आपको मेजर करना है बाय पेस से। कदम जो होते हैं किसी आदमी, आदमी के, उससे आपको मेजर करना है, तो उसको हम पेसिंग बोलते हैं, पेसिंग बोलते हैं। ये एक पॉइंट है, ये एक पॉइंट है। तो यहाँ पर एक पॉइंट और निकल के आता है एक क्वेश्चन कि एक आदमी जो होता है उसके कद, एक कदम की लेंथ जो होती है वो कितनी होती है। ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है। तो सेवेंटी फाइव से लेकर एट्टी फाइव सेंटीमीटर होती है। आप कभी देखा होगा आपने, या फिर आप कभी मेज़र करना अपने ही एक कदम की, जो बड़ा आदमी होता है एक कदम जो रखता है वो 75 से 85 सेंटीमीटर का एक कदम रखता है वो। अगला क्वेश्चन देखिए, in permanent adjustment of level, permanent, permanent आपको एडजस्टमेंट करनी है लेवल की। Two pegs test is done to correct या फिर एडजस्ट। टू पैग टेस्ट जो होते हैं उसको हम एडजस्ट करते हैं या फिर करेक्ट करते हैं बाय लाइन ऑफ कोलिमेशन से, लाइन ऑफ कोलिमेशन से हम करते हैं। मैं बार बार यही बोलता हूँ कि कमेंट ज़रूर करें यार, वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर करें, और जो मैं आपके लिए पोल वगैरह ऐड, ऐड करता हूँ वहाँ पर भी कमेंट करें, जिसको आंसर पता हो सिर्फ वही आंसर करे, क्योंकि जिसको आंसर नहीं पता होगा वो आंसर को देख सकता है कमेंट बॉक्स में कि हाँ इसका आंसर ये हो सकता है, क्योंकि इसने कमेंट किया, इसने कमेंट किया। तो जो कमेंट करता है उसको पता होता है कि इसका आंसर ये है, तभी वो कमेंट करता है, ऐसे नहीं करता है। It means कि किसी को नहीं पता होगा जो हमारे चैनल पर है कि इस क्वेश्चन का आंसर ये है। मैं वैसे जो पोल के क्वेश्चन लगाता हूँ वो अपनी वीडियो में करवाता हूँ, फिर वही लगाता हूँ, तो वैसे तो सभी को ये पता होगा। तो देखिए नेक्स्ट वन क्वेश्चन हमारे पास क्या बोल रहा है यहाँ पर कि analytic lens provided in tachometer is.
क्या होता है? एनालिटिक लेंस जो होता है वो हम प्रोवाइड करते हैं, वो कन्वेक्स लेंस होता है। कन्वेक्स लेंस जो होता है वो होता है। यहाँ पर दो चीज़ें और सामने आती है कि टेकियोमीटर में हम एक मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट यूज करते हैं, एक एडिटिव कांस्टेंट यूज करते हैं। मल्टीप्लाइंग, यहाँ पे मैं एक ट्रिक बता रहा हूँ, मल्टीप्लाई देखिए, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई की ए के बाद मल्टीप्लाई जीरो, हंड्रेड एंड एडिशन, यार उसमें ऐड ही हो रहा है, उसकी वैल्यू जीरो होती है। तो ये मल्टीप्लाइंग के लिए सौ होता है, एडिटिव कांस्टेंट के लिए जीरो वैल्यू होती है। दोनों वैल्यू इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला देखिए, in determining, determining the area of curved boundary the rule is use to get accurate result. Accurate result जो देता है वो हमें साइपन देता है, साइपन रूल जो होता है वो ही देता है एक्यूरेट रिजल्ट। अगला देखिए, as per Bhandara irrigation scheme, Bandra की जो, अ, इरिगेशन स्कीम है, द डिस्टेंस डिस्चार्ज फॉर्मूला जो यूज किया जाता है बांद्रा बियर में वो कौन सा है? बांद्रा बियर में जो डिस्चार्ज का फॉर्मूला यूज किया वो ये वाला है, ऑप्शन फोर हमारा आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, clay mineral responsible swelling property in black cotton soil. Black cotton soil में जो स्वेलिंग की प्रॉपर्टी के लिए रिस्पॉन्सिबल मिनरल होता है मिट्टी वाला, वो मोंटमोरिलोनाइट ही होता है। अब अगला देखिए, in ogee shaped spillway, ogee shaped का स्पिलवे जो होता है, डिस्चार्ज जो होता है वो प्रोपोर्शनल होता है H raise to power one point five, H raise to power one point five. अगला देखिए, variation in volume of liquid with the change of pressure is called, with change in the pressure is called, उसको हम क्या बोलते हैं? बोल रहा है कि वेरिएशन इन वॉल्यूम जो है, लिक्विड की वॉल्यूम जो है वो चेंज हो रही है जब आपका प्रेशर जो है चेंज हो रहा है, उस केसेस को हम कंप्रेसिबिलिटी बोलते हैं। कंप्रेसिबिलिटी मैंने आपको सॉइल में भी बताई है और fluid mechanics में तो दो तीन बार मैं बता चुका हूँ इसको, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब अगला क्वेश्चन देखिए, for pure cohesive soil value जो होती है वेयरिंग कैपेसिटी एन सी की वैल्यू पूछ रहा है यहाँ पे, एन सी की वैल्यू कितनी होती है। प्योर कोहेसिव सॉइल जो होता है उसमें वेयरिंग कैपेसिटी जो होती है एन सी की, ये इंपॉर्टेंट है, एन सी की 5.7 होती है, एन क्यू जो होता है उसकी वैल्यू 1 होती है, ये सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। एन वाई की वैल्यू की बात करें तो उसकी वैल्यू 0 होती है, ये तीनों वैल्यू इंपॉर्टेंट है, लिख लीजिए। एन सी की वैल्यू 5.7, एन क्यू की वैल्यू 1 होती है, एन वाई की वैल्यू 0 होती है। एन सी की हमसे पूछा गया तो हमारा 5.7 आंसर हो जाएगा। इस पॉइंट को आप याद रखिए।
अब यहाँ पे क्वेश्चन को खुद पढ़ लीजिए, मैं आपको यहाँ पे आंसर ही बता देता हूँ। सिंपल क्वेश्चन है। <clears throat> यहाँ पे सेटलमेंट की बात हो रही है, मैक्सिमम सेटलमेंट जो होती है राफ्ट फाउंडेशन के लिए, तो हमारा IS code है नाइनटीन फोर, नाइनटीन जीरो फोर। इस IS code के अकॉर्डिंग जो सेटलमेंट होती है सैंड के लिए आपको बताना है, सैंड एंड हार्ड क्ले के लिए बोल रहा है, सैंड हार्ड क्ले के लिए, तो सैंड एंड हार्ड क्ले के लिए 75 होती है। इन केस अगर आपसे पूछा जाए कि सॉफ्ट क्ले जो होती है, hard clay and soft clay, देखिए हार्ड क्ले के लिए तो 75 होती है, सॉफ्ट क्ले की बात होगी तो उस केसेस में 100 एम एम होती है। ये राफ्ट फाउंडेशन का केसेस है, राफ्ट फाउंडेशन के केसेस में ऐसा होता है। तो 74 हमारा आंसर, सॉरी 75 आंसर हो जाएगा, 4 answer sand and hard clay के लिए, सॉफ्ट के लिए 100 एम एम होती है राफ्ट फाउंडेशन में। ये सेटलमेंट का चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक मैक्सिमम सेटलमेंट होती है, एक डिफरेंशियल सेटलमेंट होती है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक आइसोलेटेड फाउंडेशन सेटलमेंट होती है, यहाँ से भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। सैंड क्ले के लिए ही पूछे जाते हैं, फिर भी आपको पता होना चाहिए कि सैंड के लिए कितना होता है, क्ले के लिए कितना होता है। अगला देखिए, the sedimentation analysis for particle size distribution adopted for the soil particle that are finer than, so 75 mm से फाइनर होते हैं उसके लिए ही ये किया जाता है सेडिमेंटेशन एनालिसिस जो होता है। अब यहाँ पे एक चीज़ और आती है, ये तो हमने, अ, सेडिमेंटेशन एनालिसिस की बात की, 75 से कम होगा, फाइनर बोल रहा है कि लेस देन 75 से कम होगा, उसके लिए सेडिमेंटेशन एनालिसिस की जाती है। एक हमारे पास सीव एनालिसिस होती है, सीव एनालिसिस होती है, उसके लिए 75 से ज़्यादा होना चाहिए, 75 माइक्रोन से ज़्यादा होना चाहिए, उसके लिए सीव एनालिसिस की जाती है। ये दोनों पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो अच्छी तरह से लिख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए। अब यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बताता हूँ, ये तो मैंने आपको 75 लेस देन ग्रेटर देन बता दिया। अब यहाँ पे चीज़ एक और नोट डाउन कर लीजिए। अब स-, ये सेडिमेंटेशन एनालिसिस पूछा गया था, हमारा आंसर ये था, 75 से कम वाला था, तो ये किस सॉइल के लिए की जाती है ये भी आपको पता होना चाहिए, कौन सी सॉइल के लिए की जाती है। तो ये की जाती है क्ले एंड सिल्ट जो होते हैं, 75 से कम है तो क्ले सिल्ट ही आएगा, 75 से ज़्यादा है तो उसके लिए हमारे पास ग्रेवल एंड सैंड होता है, sand and gravel, gravel and sand. Sieve analysis जो होती है ग्रेवल एंड सैंड के लिए की जाती है, एंड ये सेडिमेंटेशन क्ले एंड सिल्ट के लिए की जाती है। अब देखिए इतने सारे क्वेश्चन मैं सिंक करके आपको बता रहा हूँ, तो आपका ही फ़ायदा है, वीडियो को स्किप ना करें, मैं बार-बार यही बोलता रहता हूँ। और अगर आप मॉक टेस्ट लगाना चाहते हो हमारी वेबसाइट पर विजिट कीजिए, मैक्सिमम जितना ज़्यादा हो सके विजिट कीजिए, क्योंकि यार वहाँ पर भी मॉक टेस्ट आपके लिए आपका ही फ़ायदा है। वहाँ पर थोड़ा बहुत टाइम निकाल कर वहाँ पर भी आप पढ़े रहेंगे तो अच्छी बात है आपकी। अब देखिए at shrinkage limit the degree of saturation in percentage of soil.
श्रिंकेज लिमिट में डिग्री ऑफ सैचुरेशन जो होता है, तो ये क्वेश्चन हमने, अम, सॉइल मैकेनिक्स में भी किया था, वो 100 के बराबर होती है। ऑप्शन सेकंड हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट बोल रहा है an isohyet is a line, isohyet is a line joining place of equal rainfall. Equal rainfall को ही ये ज्वाइन करती है। अगला देखिए, irrigation water conveyed to land by means of gravity flow indicate which of the following type of irrigation. किस तरह की इरिगेशन होती है, तो वो फ्लो इरिगेशन होती है। ऑप्शन 4 फर्स्ट हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन दोबारा मैं बता, बता देता हूँ क्वेश्चन क्या बोल रहा हूँ कि बोल रहा है कि ग्रेविटी के द्वारा जो पानी दिया जाता है किसी लैंड को, उसको हम कौन सी इरिगेशन बोलते हैं, फ्लो इरिगेशन बोलते हैं, ग्रेविटेशनल फोर्स के द्वारा, तो उसको हम फ्लो इरिगेशन बोलते हैं। इसको हम फ्लो इरिगेशन जो होती है एक ग्रेविटेशनल, अ, इरिगेशन भी हम इसको बोल सकते हैं, ग्रेविटेशनल इरिगेशन भी हम इसको बोल सकते हैं। इस पॉइंट को भी आप नोट डाउन कर लीजिए। अब अगला देखिए, kharif crops are also called, उसका एक और नाम है, मैंने आपको बताया था अपने वीडियो में। तो खरीफ जो क्रॉप है उसका एक और नाम है, वो है मानसून क्रॉप, क्रॉप। तो देखिए के एम किलोमीटर, खरीफ मानसून, किलोमीटर ट्रिक बन गई एक। अब यहाँ पे देखिए इसके एग्जाम्पल भी होते हैं, राइस इसका एग्जाम्पल है खरीफ का, कॉटन इसका एग्जाम्पल हो गया, मेज़ हो गया जो मक्की होती है आप भुट्टा वगैरह खाते हैं वो हो गया, बाजरा भी इसका एग्जाम्पल हो गया, एंड जो मिलेट होता है ये भी इसका एग्जाम्पल होता है। एक सोयाबीन, सोयाबीन भी इसका ही एग्जाम्पल होता है। तो एग्जाम्पल से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब बात आती है यहाँ पे कि रावी जो खरो क्रॉप होती है, रावी जो क्रॉप होती है उसका दूसरा नाम है वो है विंटर, आर डब्ल्यू, डब्ल्यू आर, कुछ इस तरह से ट्रिक बना लीजिए, अच्छी बात है, ट्रिक बनाएँगे तो याद रहता है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, reason for adding gypsum in cement. Reason क्या होता है जिप्सम को ऐड करने का? सबसे पहले जिप्सम का परसेंटेज जो होता है 3 से 5% आपको जिप्सम का कंटेंट देखने को मिलेगा सीमेंट में। इसको हम इसलिए ऐड करते हैं ताकि आपकी इनिशियल सेटिंग टाइम जो है वो इंक्रीज हो सके। कई बार आपको एडजस्टमेंट भी देखने को मिलता है, अगर सेटिंग टाइम इंक्रीज होगी तो it means कि हमारे जो सीमेंट है उसकी सेटिंग जो है वो जल्दी नहीं होगी। तो यहाँ पे देखते हैं हम ऑप्शन कौन सा, यहाँ पे हीट ऑफ हाइड्रेशन तो होगा नहीं, रेट ऑफ हाइड्रेशन ये साउंडनेस भी नहीं होगा, तो हमें फ्लैश सेटिंग को रोकना होता है, इसलिए हम जिप्सम को ऐड करते हैं। सेटिंग टाइम बढ़ाना, बढ़ाना है, फ्लैश सेटिंग थोड़ी करनी है, रैपिड हार्डनिंग थोड़ी करनी है, तो यही रीजन होता है, इसको ख़त्म करने के लिए हम यूज़ करते हैं। अब देखिए कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछे गए थे, कितने टफ लेवल के क्वेश्चन है, थोड़े बहुत उतने टफ लेवल के तो नहीं है, लेकिन फिर भी क्वेश्चन तो पूछे गए हैं, अच्छे हैं।
काइनेमेटिक विस्कोसिटी का क्या होता है unit? Metre square per second, मैंने आपको कई बार बता चुका हूँ मीटर स्क्वायर पर मीटर। एक हमारे पास डायनामिक विस्कोसिटी होती है, यहाँ पे काइनामिक था, यहाँ पे डायनामिक विस्कोसिटी, तो वो होती है newton second per metre square, ये डायनामिक विस्कोसिटी की होती है। अब डायनामिक विस्कोसिटी की बात हो रही है तो इसका एक पॉइज भी होता है एंड इसका स्टॉक होता है यूनिट। इन दोनों पॉइंट को आप याद रखिए, सिंक करके याद कर लीजिए। देखिए इनकरेक्ट स्टेटमेंट हमें चूज करनी है नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो देखिए बोल रहा है कि गलत स्टेटमेंट, तो यही गलत है, पहली ही, बाकी दोनों सही है। देख लीजिए क्या बोल रहा है यहाँ पर। नेक्स्ट वन क्वेश्चन क्या बोल रहा है, in a gravity dam the total force due to wave pressure act at a height of dash above still water level. Gravity dam में जो टोटल फोर्स होती है किसकी वजह से लगती है, वेव प्रेशर की वजह से लगती है at the height of dash above the still water level. कितनी हाइट पर होती है, तीन सौ पचहत्तर एच डब्ल्यू, तीन सौ पचहत्तर इंटू एच डब्ल्यू हाइट पर लगती है। ऑप्शन हमारे पास फोर आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, considering the compaction curve the soil in the wet of optimum zone has a. Optimum zone जो होता है वो डिस्पर्स स्ट्रक्चर का होता है, डिस्पर्स स्ट्रक्चर का कर्व होता है। अब अगला देखिए, फोर थ्री फेस सॉइल का सिस्टम जो होता है वैल्यू परसेंटेज एयर वॉइड। सबसे पहले आपको परसेंटेज एयर वॉइड की डेफिनेशन भी पता होनी चाहिए। तो इसकी जो डेफिनेशन होती है volume of air over volume of soil, volume of air over volume of soil, ये हमारे पास इसकी डेफिनेशन हो जाती है। इसको हम एन ए से डिनोट करते हैं। ये पॉइंट्स आप याद रखिए। परसेंटेज एयर वॉइड की मैंने आपको डेफिनेशन बता दी है। अब बात आती है कि यहाँ पे एयर हवा कितनी होती है, तो जीरो से सौ परसेंट होती है, ऑप्शन हंड्रेड परसेंट होती है, जीरो से सौ पर सौ होती है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, एज पर हमारे इस I S code के according the range of rugosity coefficient of brick tile line canal के लिए कितनी होती है, ऑप्शन ए हमारा आंसर यहाँ पर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, a hydrograph of direct run off due to one centimetre effect rainfall over a catchment for unit duration के लिए क्या होता है, उसको हम यूनिट हाइड्रोग्राफ ही बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, the canal align on natural watershed line is called, उसको वाटरशेड ही कैनाल ही हम बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the below is the desire property of monometric fluid. Desire property जो होती है मोनोमेट्रिक फ्लूइड की वो हाई डेंसिटी ही होती है।
हाई डेंसिटी होती है लेकिन लो क्या होता है, वेपर प्रेशर जो होता है वो लो होता है। वेपर प्रेशर, इस पॉइंट को भी याद रखिए, ये लो होता है, हाई डेंसिटी होती है। अगला देखिए, which of the following pile type is typically used in water front structure के लिए। वाटर फ्रंट स्ट्रक्चर के लिए आप फेंडर पाइल को यूज करते हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है यहाँ पे देखिए, the force exert by static fluid on a vertical, horizontal या फिर inclined plane surface that is immerse depend upon. किस पर डिपेंड करता है? जो डेंसिटी होती है लिक्विड की, एरिया जो होता है इमर्ज सरफेस का, एंड डेप्थ जो होती है centre of gravity immerse surface की, इन तीनों पर ये डिपेंड करती है। ऑप्शन वन हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the rate at which soil is capable of absorbing water. एक ऐसा रेट जहां पर हमारा सॉइल जो होता है वो पानी को एब्जॉर्ब करने में सक्षम होता है, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम इनफिल्ट्रेशन कैपेसिटी बोलते हैं। इनफिल्ट्रेशन कैपेसिटी हम उसको बोलेंगे। फ्रेंड्स वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ फटाफट से। नेक्स्ट वन क्वेश्चन क्या बोल रहा है यहाँ पे कि which of the following is shallow foundation. Shallow foundation कौन सी है कौन सी नहीं है, आपको ये बताना है। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अब देखिए हमारे पास जो फाउंडेशन होती है वो दो तरह की होती है, एक तो शैलो फाउंडेशन होती है, एक डीप फाउंडेशन होती है। शैलो फाउंडेशन के भी कुछ टाइप होते हैं, डीप फाउंडेशन के कुछ भी प्रकार होते हैं कि कितने पार्ट में इसको डिवाइड किया हुआ है। तो यहाँ पे थोड़ी बहुत डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए कि शैलो फाउंडेशन क्या होती है। तो शैलो फाउंडेशन एक ऐसी डेप्थ, एक ऐसी फाउंडेशन होती है जहाँ पर इसकी जो डेप्थ होती है वो लेस देन होती है या फिर बराबर होती है किसके, उसकी जो विड्थ होती है उससे। डेप्थ जो है लेस देन या फिर इक्वल टू होती है उसकी विड्थ से। लेकिन डीप फाउंडेशन एक ऐसी फाउंडेशन होती है जिसमें जो डेप्थ होती है, देखिए deep D and depth D, इस पॉइंट को आप याद रखिए। ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ कि डेप्थ जो होती है वो ग्रेटर देन होती है अपनी विड्थ से। तो ये पॉइंट, दोनों पॉइंट को आप याद रखिए। अब यहाँ पे बात आती है कि एक डीप फाउंडेशन जो होती है उसके कितने टाइप में डिवाइड किया, उसको कितने टाइप में डिवाइड किया, तो उसको तीन पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। एक पियर फाउंडेशन होती है, इस पॉइंट को आप याद रखिए। एक पाइल फाउंडेशन होती है, एक बेल फाउंडेशन होती है। तीन पार्ट में इसको डिवाइड किया हुआ है। अब जो एक हमारे पास पियर फाउंडेशन होती है ये वाली, इसका एक और नाम है वो है केजन फाउंडेशन, केजन फाउंडेशन। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे एक शैलो फाउंडेशन की अगर हम बात करें, इसका ये वाला पार्ट आंसर हो जाएगा। तो शैलो राफ्ट फाउंडेशन जो होती है उसको मैट फाउंडेशन भी बोलते हैं। तो इसका ये शैलो फाउंडेशन का एक प्रकार है। वैसे ही हमारे पास वॉल फुटिंग आ जाती है शैलो में, आइसोलेटेड स्प्रेड फुटिंग आ जाती है, कंबाइंड फुटिंग आ जाती है, कैंटिलीवर आ जाती है। तो इस तरह की जो होती है ये शैलो फाउंडेशन में ही आती है।
अब अगला देखिए, Billing creep coefficient for light and light sand and mud के लिए आपको बताना है। तो लाइट सैंड एंड मड के लिए कितनी होती है? लाइट सैंड एंड मड के लिए 18 होती है। ऑप्शन सेकंड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से अभी कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।